अंग्रेज चले गए, लेकिन काले अंग्रेज अब भी बैठे हैं। उसी तरीके की हाई हैंडेडनेस अब भी है, उसी तरीके के लोग अब भी बैठे हैं जो कि भारतीयों को, इंडियंस को या पाकिस्तानियों को, हम लोग एक ही थे, उन सबको अपने बराबर नहीं समझते। इसी चीज के खिलाफ प्राइम मिनिस्टर मोदी इतने टाइम से लड़ रहे हैं। लेकिन एक मैडम है जिनके फादर प्राइम मिनिस्टर थे, आज वो चीफ मिनिस्टर बन गई पाकिस्तान के पंजाब की, और उन्होंने एक उनको एक मैडम उनको आ, करने आई कंग्रेचुलेट, उन्होंने कैसे उसके हाथ को झटक दिया। मैं आपको पहले वीडियो दिखाऊंगा, उसके बाद मेरे साथ सबा जाहिद साहब हैं, एनालिस्ट हैं, साहिबा हैं, एनालिस्ट हैं, कॉलमिस्ट हैं, यू के में रहती हैं और इनके इन्होंने कई कई अखबारों में आर्टिकल्स लिखे हैं। मैम से भी बात करेंगे, पहली नजर रहती है इनकी पाकिस्तानी पॉलिटिक्स पे, लेकिन उससे पहले ये वीडियो। कुछ ऐसे ही अंग्रेज भारतीयों से दूरी बनाते थे। वो जो कनॉट प्लेस में लिखा रहता था ना कि dogs and Indians not allowed, इनकी मजबूरी है वरना ये लिख देते हैं। मैम सबा जाहिद जी, बहुत बहुत स्वागत आपका हमारे शो में। मैडम बन गई, क्या पूरे पाकिस्तान में कोई काबिल आदमी नहीं मिला? और दूसरा, किसी और का मैंडेट चोरी करके ये बैठी हैं। मैम क्या कहना है?
जी, हेलो श- श- अम, रोहित जी, बहुत शुक्रिया आपने प्रोग्राम में लिया। अच्छा, ये जो अभी आपने दिखाया और आपने वो जो कनॉट प्लेस की बात की, मैंने वो जगह विजिट की हुई है। मैंने जैसे आपसे एक दफ़ा जिक्र किया था, मैंने आपका वो दिल्ली का वो सारा देखा कई साल पहले। तो और उसमें देखने की वजह भी यही थी, मैं चाहती थी वो कौन सी ऐसी जगह जहाँ पे लिखा होता था कि Indians and dogs are not allowed. मैं देखना चाहती थी कि ये तकब्बुर और ये जो आपने जो रेफरेंस दिया उससे मुझे वो अपना वो विजिट याद आया, चीज़ें याद आई, क्योंकि मैं वो देखना चाहती थी कि ऐसी क्या रऊनत थी इन लोगों में। और बहरहाल अब ये जो आपने की काले अंग्रेज, आप यकीन मानिए ये अंग्रेज, ये काले अंग्रेज भी नहीं है। वो जो अमेरिका के ऊपर वो जो अब गोरे मुसल्लत है ना, जो अपने आप को अमेरिकन्स कहते हैं, वो भी आपको पता है उनकी क्या हिस्ट्री है। वो यूरोप से कहाँ कहाँ से आए हैं माइग्रेट होकर, और वो रेड इंडियंस के जैसे उन्होंने इस्तेहसाल किया है, जिस तरह से उनको उन्होंने कैप्चर करके रखा है। अच्छा, जो काले अंग्रेज हैं ये अ, एक जिस तरह डमी नहीं होती जो जिनको चाबी दे दी जाती है, ये जो उनको लाए हैं, सीधी सी बात है, एस्टेब्लिशमेंट और जो हाफिज वगैरह इसको लाए हैं, उनको ये सूट करती है। आपको हैरानी होगी कि इतना बड़ा इसका हलका है, जिस अ, हलके से जि- जहाँ पे जो इसका जो जि, जहाँ से ये इसने सूबाई असम्बली का अ, इलेक्शन लड़ा है, उस हलके में लाखों लोग हैं और ये लीड भी नहीं ले पाई।
वहां से जो जीत रहा था उसे हरवाया गया, वो जीत चुका है वो बंदा, उसके पास सबूत मौजूद है कि वो जीता है। अ, इन्होंने टोटल जो है अ, इतनी कम सीटें जीती हैं कि इनको तो अपोजिशन भी नहीं नसीब हो सकती कि ये अपोजिशन के बैठकर वो अपोजिशन के वो हेड ही बन सके अ, असेंबली में बैठकर। तो ये बड़ा अनफॉर्चुनेट है। अम, मुझे नहीं समझ आता कि छिहत्तर साल हो गए हैं, ये सिस्टम कब बदलेगा। लाने वालों को भी करप्ट सूट करते हैं, इनको भी वही सूट करते हैं। और आपने बिल्कुल बात सही की है, चौबीस करोड़ में क्या कोई एक ऐसा शख्स नहीं है। चले पी टी आई को आप बात छोड़ दें, इनकी अपनी पार्टी में भी कोई ऐसा पढ़ा लिखा बंदा नहीं है, एक पढ़ी लिखी बंदी नहीं है, एक औरत नहीं है जो इनकी पार्टी को रिप्रेजेंट करे और सी एम पंजाब बन सके। इसको इस तरह देख लेते हैं ना, उनमें से भी किसी ने खड़े होकर सवाल नहीं किया कि भाई हम ये जो नवाज शरीफ है, इसका बाप प्राइम मिनिस्टर था, इसका चचा प्राइम मिनिस्टर था पिछले साल, इसका चचा भी सी एम रह चुका, इसका कजन सी एम रह चुका, इसका बाप सी एम रह चुका, तो अब उसकी बेटी सी एम बन रही है। इसकी पार्टी में से खड़े होकर किसी ने सवाल नहीं किया। मतलब दिमागी तौर पे आपने बिल्कुल भी बात की है, ये तो काले अंग्रेज है ना जो इनके आगे बैठे हुए हैं ना, उनके ऊपर भी इन्होंने लिखा हुआ है डॉग्स are not allowed, ये सीटें हमारे लिए हैं, तुमने सिर्फ हमारी चाकरी करनी है, आप सिर्फ हमारे लॉयल रहो, आपने हम पे भौंकना नहीं है। ये इससे ज्यादा अनफॉर्चुनेट क्या होगा? आप ये भी तो देखिए, एक शख्स खड़ा नहीं हुआ। इसके साथ जो बीबी बैठी होती है उसकी आप हिस्ट्री देख लें, मरियम औरंगजेब, वो तस्वीरों में आपको नजर आएंगी इनके साथ जब ये मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, जो, जो मेंबर ऑफ प्रोविंशियल असेंबली का ये हलफ उठा रही है कल, अ, मरियम, अ, तो इसके साथ जो दूसरी मरियम औरंगजेब खड़ी है, वो बंदी, उसको बात ही नहीं करनी आती, उसको कानून का पता ही नहीं है। और जिसको सी एम बनाया है, वो कह रही थी, अ, वो कहती है कुछ अर्सा पहले कि अ, हमें कोई साइफर नहीं भेजेगा, आपने साइफर लीक कर दिया। ये इसकी <laughs> मेंटल कैपेसिटी है, कहती है हमें कोई साइफर नहीं भेजेगा, अब हमें कोई मुल्क साइफर नहीं भेजेगा, हम क्या करेंगे? उससे भी अगली बात, इसका बाप चाहता था ये डॉक्टर बने, मेडिकल डॉक्टर बने।
हम्म हम्म
लाहौर में जिन लोग जो आपके अ, पुराने लाहौर से वाकिफ हैं, वहां पे एक बहुत बड़ा मेडिकल कॉलेज है। इसके वालिद साहब ने अपनी सीएमशिप में पूरा जोर लगा दिया कि मेरी बेटी वहां पे एडमिशन ले ले। वहां के प्रिंसिपल ने कहा ये इतनी नालायक है, अगर ये एडमिशन लेगी तो मैं प्रिंसिपलशिप से रिजाइन कर दूंगा। और पूरा जोर लगा दिया, ये डॉक्टर नहीं बन सकी।
<chuckles>
अब आप ये देखिए, जो बंदी डॉक्टर नहीं बन सकी उसको पूरे पंजाब का सी एम बना दिया।
हम्म
कैसा बदला लिया है इन्होंने। अब वो सारे मेडिकल डॉक्टर्स, अब वो सारे मेडिकल डॉक्टर्स, वो सारे मेडिकल कॉलेज, वो सारे हॉस्पिटल्स, वो सारे सर्जन्स, वो सारे थाने, पूरा पंजाब, तेरह करोड़ की आबादी है लगभग, थर्टीन करोड़,
वाह, बहुत बढ़िया।
थर्टीन करोड़ में आप इमीडिएटली बता नहीं सकते कि कितने ज़ीरो होंगे। उस पर इस खातून को, इस औरत को उन्होंने हम पर ला के मुसल्लत कर दिया। आप ये देखें। चलें आगे चलते हैं, वरना मैं तो इसके कसीदे पढ़ती रहूंगी काफी देर। जी।
सही मैम, मैं ये बोल रहा था कि इन लोगों ने एक आदमी का मैंडेट चोरी किया, उसको जेल में डाल दिया। मैंडेट, अगर कोई भी आदमी इस एनालिसिस को देखे, कोई भी आदमी इस रिजल्ट्स को देखे, मैंडेट इमरान खान के फेवर में था। इमरान खान का मैंडेट कहीं गेट नंबर चार से मिलकर के ये दो लोगों ने चोरी किया। इन दो लोगों ने गवर्नमेंट बनाई। सेंट्रल गवर्नमेंट अब तक क्यों नहीं बन पाई? कोऑर्डिनेशन कमेटी बनाने की जरूरत पड़ गई। क्यों ऐसा हो रहा है कि ये दोनों मैंडेट चोरी करने के बाद भी नहीं बना पा रहे? ऐसा क्यों?
उसकी वजह ये है ना कि अ, जो मैंडेट चोरी हो गया है, अभी देखें वहाँ पे कौमी असम्बली की चीज़ें आपके सामने जो है ना, फेडरल की चीज़ें आपके सामने अभी मज़ीद क्लियर होंगी, क्योंकि एक तो जो पी टी आई के इंट्रा पार्टी इलेक्शंस हैं वो होने लगे हैं, जिसमें उनका चेयरमैन, उनका जो जनरल सेक्रेटरी, वो सारा नॉमिनेशन होगा। अच्छा, दूसरी बात, ये जो दो पार्टीज हैं, पीपल्स पार्टी है या नून लीग है, इनके पास स्ट्रेंथ नहीं है। अब यहाँ पे हुआ ये है कि अगर आप थोड़ा सा पीछे एक हफ्ता दो हफ्ते पहले जाएं कि इन्होंने पी टी आई से उनका जो इंतखाबी निशान था, बल्ला, बैट, वो ले लिया था, ठीक है। उसकी जगह इन्होंने डिफरेंट किस्म के, अजीबो गरीब किस्म के इन्होंने इंतखाबी निशान अलॉट कर दिए थे। उसके बावजूद लोगों ने उसे रिमेंबर, उसको लोगों ने उसको भूले नहीं, उसको अपने जहन में रखा और उन्होंने वोटिंग की। अब मसला ये था कि जो मखसूस नशिस्तें हैं ना, जो कि बगैर इलेक्शन के पार्टीज को दी जाती हैं उनकी स्ट्रेंथ के मुताबिक, अभी वो अलॉट होनी है। तो सुन्नी इत्तेहाद कौंसल जो है पाकिस्तान की एक इंतखाबी, समझ लें, उसमें उनके कुछ लोग जीते हैं, तो वो सुन्नी इत्तेहाद कौंसल में जो उसके चेयरमैन है साहिबज़ादा हामिद रज़ा, सुन्नी इत्तेहाद कौंसल में अब खान साहब की इंस्ट्रक्शंस के मुताबिक जितने भी लोग हैं उन्होंने अपना हलफनामा जमा करा दिया कि अब मैं सुन्नी इत्तेहाद कौंसल का मेंबर हूँ, या मैं इनका उम्मीदवार हूँ, या मैं इनकी तरफ मैं इनकी तरफ से बैठूंगा असम्बली में। तो अब देखना यह है कि खान के इंस्ट्रक्शंस के मुताबिक वहां से क्या सरप्राइज आता है। उसकी वजह से लोग बहुत डरे हुए हैं। और बात अब गेट नंबर चार तक नहीं ना रह गई। गेट नंबर चार के जो छोटे छोटे सेक्शंस हैं इस्लामाबाद में और आप समझ लें इधर है लाहौर में या पाकिस्तान में जहां कहीं भी, कराची में, उन लोगों ने पूरे सिस्टम को जकड़ लिया है। अब वो, वो अ, बिल्कुल शर्म नहीं करते, वो बिल्कुल शर्म नहीं खाते। आप ये देख लीजिए कि वो उन्होंने उनको फ्री हैंड दे दिया गया है कि तुम लोग जो मर्जी करो, स्याह करो सफेद करो, किसी को मारो किसी को पीटो, तुम लोगों ने ये जो इनकी हुकूमत है इनको बनाना है। अब देखते हैं ऊंट किस करवट बैठेगा, ये हुकूमत कैसे बनेगी।
अभी तक तो चीज़ें फेडरल को लेकर क्लियर नहीं है, लेकिन ये बहुत बड़ी नाकामी है, ये बहुत बड़ा स्याह दिन है पंजाब के लिए कि एक नाअहल औरत जिसका कोई कैलिबर नहीं है, जिसकी कोई क्वालिफिकेशन नहीं है, जिसका कोई विजन नहीं है, वो तेरह आधा मुल्क है वो। पंजाब पाकिस्तान की आधी आबादी पे मुश्तमिल है। पाकिस्तान की अगर चौबीस करोड़ है तो उसकी तो लगभग तेरह करोड़ आबादी है। चौबीस में से हाफ कर लें तो बारह करोड़ बनती है, बारह से भी ज्यादा।
हम्म।
तो उसको वो रिप्रेजेंट कर रही है। तो बताएं आगे पीछे रह जाता के पी के, के पी के में ज़्यादा चांसेस निन्यानवे परसेंट जो हैं वो पी टी आई की गवर्नमेंट बनने के हैं, क्योंकि वहां तो वो फुल उसने क्लीन स्वीप किया। पंजाब में भी क्लीन स्वीप करने के बावजूद इन्होंने धांधली की है। अच्छा, अब फेडरल में ये है कि अभी जो नंबर्स हैं ना, क्योंकि काफ़ी लोगों के साथ इन्होंने टेक्निकली खेला है, उनको इन्होंने जो दो नंबरी करके हरा दिया है कि उनको अ, शायद पिछले प्रोग्राम में भी हमने डिस्कशन की थी कि फॉर्म पैंतालीस को कंपाइल करते हैं, उसका डाटा कलेक्ट करके एक, एक शीट इशू की जाती है, that is called forty seven. तो सैंतालीस तो दिखा दिया है, पैंतालीस किसी के पास नहीं है।
हम्म।
ओरिजिनल पैंतालीस पी टी आई के कैंडिडेट्स के पास है जो विन किए हैं।
हम्म।
अच्छा, जो सैंतालीस इन्होंने बोगस इशू किए हैं उसके मुताबिक इनके लोग ज्यादा जीत रहे हैं अब, मतलब वो जो बोगस तौर पे जीते हैं, अब वो मुकदमे अदालतों में जाने की कोशिश कर रहे हैं, इलेक्शन कमीशन में वो रिक्वेस्ट कर रहे हैं, इस तरह के मामलात हैं। तो फेडरल की पोजीशन अभी क्लियर नहीं है, कोशिश ये कर रहे हैं। और वैसे मैं अ, सच्ची बताऊं, जिस तरह ये कोशिश कर रहे हैं, मुझे ये लगता है कि फेडरल में वो बना लेंगे। वो कहते हैं ना, हाथी के पाँव में सबका पाँव। अब बूट ने पंजाब में हुकूमत बना ली है, बूट ने बनाई है ना, गेट नंबर चार ने बनाई है, इनकी अपनी औकात तो नहीं थी।
हम्म।
तो वही बूट जो है, गेट नंबर चार जो है, वही जो है फेडरल में भी इनको सपोर्ट करेगा। ये थोड़ा ही है कि उसने वहां पे सपोर्ट कर दिया तो फेडरल में नहीं करेगा। लेकिन इससे जो लोग हैं ना, जिन्होंने इनको वोट नहीं दिया, पाकिस्तान की अवाम, मैं पॉलिटिशियंस की बात नहीं कर रही, पाकिस्तान की अवाम की बात कर रही हूँ, जिन्होंने इनको वोट नहीं दिया, उनकी जिंदगियां बहुत टफ होने वाली हैं। और फिर ठीक आज फरवरी ख़त्म होने वाला है ऑलमोस्ट, मार्च अप्रैल, और आप ये देखिए कि बहुत जल्द बजट आने वाला है,
हम्म।
बजट आने वाला, और इन्होंने इतने इतने मज़हका खेज, इतने अ, फालतू किस्म के इन्होंने वो जोक्स किए हुए हैं, हम तीन सौ यूनिट बिजली फ्री दे देंगे, हम दो सौ यूनिट्स बिजली फ्री दे देंगे। आपके मुल्क में बेड़ा गर्क हो चुका है, आपने हर चीज़ तबाह कर दी है, तो आप कहाँ से बिजली फ्री देंगे? तो बहुत बड़ी आग से ही खेल रहे हैं। Let's see what happens in next few days. लेकिन मुझे नहीं लगता कि पी टी आई के लिए फेडरल में अपनी गवर्नमेंट बनाना बहुत आसान होगा, क्योंकि जिन बूटों ने इनको यहाँ सपोर्ट किया है वही बूट इनको वहां भी सपोर्ट कर रहे हैं ना, बूट तो वही है, फैसला तो उनका है।
मैम एक क्वेश्चन, एक क्वेश्चन जो पता नहीं पाकिस्तान में पूछा जा रहा है कि नहीं, लेकिन इंडिया में जरूर पूछा जा रहा है, वो ये कि क्या ये दोनों मिल करके, दो स्लीपिंग विद the enemy वाली सिचुएशन आ चुकी है, एक दो, दो दुश्मन इकट्ठे बैठे हैं और गवर्नमेंट में बैठे हैं, दोनों के दोनों अपना भी कुछ गेम खेल रहे हैं। क्या ये दोनों मिलकर पाकिस्तान की जो जो इकोनॉमी की जर्जर हालात है उससे उसे बाहर निकाल पाएंगे? जैसे कि हम देख रहे हैं दोनों सिर्फ अपनी अपने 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 मफादात देख रहे हैं और पाकिस्तान के मफादात वो बाद में देखते रहेंगे जब टाइम मिलेगा। तो क्या ये दोनों मिलकर के पाकिस्तान की इकोनॉमी को बाहर से निकाल पाएंगे?
नहीं, इनके पास ऐसा कोई रोड मैप नहीं है। इनके इन्होंने अपनी किसी तकरीर में, अपनी इंतखाबी मुहिम में इन्होंने अपना ऐसा कोई मंशूर, अपना कोई ऐसा रोड मैप पाकिस्तान के अवाम को नहीं दिया। इनके बस की ये बात ही नहीं है। कहाँ से देंगे मुझे बताएं, कैसे निकालेंगे? आप ही बताइए, आपके सामने सिचुएशन है और यहाँ पे ये रोग सवाल हो रहा है। अगर इंडिया में ये सवाल हो रहा है तो हमारा तो अपना मसला है ना कि हमारे यहाँ पे अब सर्दियों में गैस नहीं है और उसके बावजूद सर्दियों में लोगों ने पंखे नहीं चलाए, लोगों की जो एयर कंडीशंस नहीं चलाए, उसके बावजूद उनका बिजली का बिल इतना ज़्यादा कि आम आदमी अफोर्ड ही नहीं कर पा रहा। जिसके घर में एक बिजली, एक बल्ब, एक पंखा, एक फ्रिज और एक टीवी चल रहा है ना, वो पच्चीस से तीस हजार पाकिस्तानी रुपीस बिल दे रहा है। छोटा सा आम जिसकी अ, शायद माहाना तनख्वाह बीस हजार है, तो पच्चीस हजार वो बिल का कहाँ से देगा? फिर उसने आटा लाना है, आटे की बोरी almost thirty eight hundred rupees Pakistani. उसके बाद जो बाकी चीजें हैं, तो इनके पास कोई रोड मैप नहीं है, इनके पास कोई सोल्यूशन नहीं है। इनकी तमाम तर तवज्जो इस बात पर है कि I am F जो है इनको कर्जा देगा और फिर अ, ये बात आगे चलेगी। लेकिन I am F ने जो इनको इंस्टॉलमेंट देनी है, ये जो कर्जा देना है, अब खान साहब ने I am F को खत लिख दिया है। डेढ़ लाख रोजाना ईमेल्स मिल रही हैं I am F को पाकिस्तानियों की तरफ से कि ये चोर हैं, मैंडेट थीव्स हैं, इनको आपने कर्जा नहीं देना। और इसी सिचुएशन में अब जो ओवरसीज पाकिस्तानी हैं, हम जैसे लोग हैं, आम पाकिस्तानी जो पाकिस्तान के साथ सिंसियर हैं, वो कहते हैं जी हमने रेमिटेंस जो है वो हमने ओवरसीज जो रेमिटेंस है वो बंद कर दें।
हम्म,
ये पाकिस्तान की रीढ़ की हड्डी है ओवरसीज रेमिटेंस।
सही बात।
पिछले बाईस महीनों में वो तो वैसे ही बहुत कम हो गई है, अब टोटली बंद हो जाएगी, वन टू परसेंट रह जाएगी जो इनके अपने मानने वाले हैं, जिसे बहुत मजबूरी में भेजना है। तो ये कैसे सरवाइव करेंगे? कौन देगा इन्हें पैसे?
हम्म,
वैसे अंदर की खबर ये भी है कि इमरान खान को मनाने की कोशिश की जा रही है कि भाई थोड़ी डील शील कर लो ताकि हमें I am F से कर्जा मिल जाए, लेकिन वो बंदा डटा हुआ है।
यस। अच्छा, और I am एफ तो बेसिकली I am F तो बेसिकली इस इस मूड में है, अभी तो जो चला गया चला गया, लेकिन आप इकोनॉमी ठीक से चलाएंगे और डेमोक्रेसी ठीक से चलाएंगे तो ही हम आपको पैसा देंगे, आगे नहीं देंगे। और डेमोक्रेसी तो ठीक नहीं चलती दिख रही, जिसका मैंडेट था उसको साइड कर दिया गया।
डेमोक्रेसी है ही नहीं वहां पे, अनडिक्लेयर्ड मार्शल है। हाफिज साहब की जय हो, उनका मार्शल लगा हुआ है।
सही बात है। हाफिज साहब की जय हो, उनका माशाअल्लाह लगाए। अ, ये थी अ, सबा जी, सबा जाहिद जी, जो कि कॉलमिस्ट हैं और एनालिस्ट हैं। अब ये कहीं और पाकिस्तान से बाहर रह रही हैं, लेकिन पैनी नजर है पाकिस्तानी पॉलिटिक्स पे और कई साल से ये काम कर रही हैं। Thanks a lot. वैसे शक्ल से दिखती नहीं है लेकिन सीनियर बहुत हैं। Thanks a lot ma'am for joining और उम्मीद है मैम जल्दी एक डिस्कशन और करेंगे। अभी के लिए नमस्कार, धन्यवाद। Thanks a lot.
Thank.